तो यार आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ ढाबा स्टाइल तड़के वाली दाल पालक की रेसिपी। ये बहुत टेस्टी होने के साथ साथ बहुत हेल्दी भी होती है, तो आप भी सेम रेसिपी के हिसाब से इसे बनाकर जरूर ट्राई करना। पर सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे आगे आने वाली सारी इंटरेस्टिंग रेसिपीज आप तक डेली पहुंचती रहें। तो चलो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो आज इस रेसिपी के लिए मैं ले रही हूँ अरहर की दाल, या जिसे तुअर की दाल भी कहते हैं। ये करीब एक कप जितनी दाल है। इसको पानी डालकर हाथों से घिस घिस कर एकदम अच्छी तरह से साफ करना है और इसी तरह पानी बदल बदल कर कम से कम तीन बार वॉश कर लेना है। तो मैंने भी इस दाल को अच्छे से साफ कर लिया है। अब इसमें पानी डालकर 20 मिनट के लिए सोख होने इसको रख दो। फिर इधर हम पालक ले लेते हैं। इनके पत्तों से मैंने इनका स्टेम यानी जो डंडियां होती हैं वो हटा ली हैं और इनको दो से तीन बार अच्छी तरह से वॉश भी कर लिया है, क्योंकि कई बार पालक में काफी मिट्टी लगी होती है। और इसके बाद इनको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है और ये पालक वेट में करीब 250 ग्राम था। अब हम सबसे पहले अपनी दाल को बॉईल होने रख देते हैं। तो इसके लिए मैंने सोक करी हुई दाल को कुकर में डाल लिया है। अब डालो नमक और हल्दी पाउडर और दाल का ढाई गुना पानी डालना है, तो मैं यहाँ ढाई कप पानी डाल रही हूँ। अब बस कुकर को कवर करके तीन सीटी लगा लो। चलो तो अब दूसरी तरफ हम पालक को पका लेते हैं। इसके लिए कढ़ाई में डालो एक बड़े चम्मच जितना देसी घी। और हाँ, दाल को बनाने के लिए हमेशा घी का ही यूज करें, तभी उसका टेस्ट एकदम लाजवाब आता है। फिर इसमें डालो एक चम्मच जीरा और इसको चटक जाने तक थोड़ा सा भून लो। फिर डालो बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक और इनको भी हल्का गोल्डन हो जाने तक भून लो। फिर डालो चॉप करी हुई एक बड़ी प्याज और इनको अब बढ़िया तरीके से भूनना है। आप चाहो तो वैसे ये दाल बिना लहसुन के भी बना सकते हो, तब भी ये बेहद टेस्टी बनेगी। अब देखो, हमें प्याज को क्रिस्पी सा होने तक भूनना है, तो हमारी प्याज भी यहाँ पर ब्राउन हो चुकी है। अब डालो इसमें टमाटर की प्यूरी। यहाँ मैंने तीन मीडियम साइज के टमाटर लिए थे, जिनको मिक्सर में पीस कर इनका पेस्ट बना लिया है। अब इनको भी बीच बीच में चलाते हुए अच्छे से पका लो। तो करीब यहाँ हो गए हैं तीन मिनट और हमारे टमाटर भी हल्के भुन चुके हैं। अब डालो इसमें सूखे मसाले जैसे हींग, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। अब इन सभी को ग्रेवी में मिक्स कर लो और ग्रेवी से घी सेपरेट हो जाने तक इसको पका लो। अब ये हमारी ग्रेवी भी पक चुकी है। अब इसमें डालो चॉप करी हुई पालक और फिर पालक के हिसाब से थोड़ा नमक डालकर सारी चीजें मिक्स कर लो और पालक को अच्छे से गल जाने तक इसको भूनते रहना है। वैसे भी सभी जानते हैं कि सारी हरी पत्तेदार सब्जियां हेल्थ के लिए कितनी फायदेमंद होती हैं और पालक तो vitamin C, vitamin B six, iron, potassium, magnesium और कैल्शियम से भरपूर है। तो बच्चे, बड़े या बुजुर्ग सभी की डाइट में इसको जरूर शामिल करना चाहिए। तो देखो, इस पालक को भुनते हुए करीब चार मिनट ही हुए हैं और ये प्रॉपरली कुक हो चुका है। अब इसमें अपनी बॉईल करी हुई दाल को ट्रांसफर कर लेते हैं और इसे भी पालक और मसालों के साथ मिक्स कर लो। मुझे इस स्टेज पर ये थोड़ी गाढ़ी लग रही है, तो मैं इसमें करीब आधा कटोरी जितना पानी और डाल लेती हूँ। आप इसकी कंसिस्टेंसी अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हो।
फिर दाल में एक बार बॉयल आ जाने देते हैं और जैसे ही उबाल आना स्टार्ट हो जाए तो कढ़ाई को कवर करके दाल को चार पाँच मिनट और पका लो। और पाँच मिनट यहाँ हो चुके हैं दाल को पकते हुए और दाल हमारी तैयार हो चुकी है। अब चलो ऊपर से लगाए जाने वाला तड़का तैयार कर लेते हैं। गैस पर रखो एक छोटा पैन और इसमें डालो दो चम्मच जितना देसी घी और इसके गर्म हो जाने पर इसमें डालो एक चम्मच जीरा और दो तीन खड़ी लाल मिर्च और इनको हल्का सा भून लो। फिर गैस की फ्लेम को बंद कर दो और डालो एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और दाल का स्पेशल तड़का हो चुका है तैयार। अब फटाफट से अपनी गर्मा गर्म दाल पालक को किसी सर्विंग बाउल में ट्रांसफर कर लो और इसके ऊपर डालो मजेदार घी तड़का और ये तैयार है हमारी Dhaba Style तड़के वाली लाजवाब दाल पालक। इसे आप भी बनाओ और नान, फुल्का रोटी या चावल के साथ एंजॉय करो। अब वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कर देना और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूल जाना। Thank you for watching. Bye.